हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सभी को मेरा नमस्कार। तो देखिए, कार्तिक पूर्णिमा होने के अगले दिन चिड़ा चिड़ी की पूजा होती है और चिड़ा चिड़ी का घर बनाया जाता है। कहा जाता है कि जिनका मकान नहीं होता है, जो रेंट पर रहते हैं, ऐसा करने से उनका अपना मकान हो जाता है और अगर जिनका मकान है वो करते हैं तो उनका और मकान हो जाता है। कहते हैं कि जो कार्तिक पूरे महीने नहाता है वो भी इस पूजा को कर सकता है, लेकिन किसी का घर नहीं है वो भी इस पूजा को कर सकता है। तो कार्तिक के महाराज से हम प्रार्थना करते हैं कि हमारा घर नहीं है, हम घर बना रहे हैं चिड़ा चिड़ी का, तो हमारा घर हो जाए। मान्यता यही है कि ऐसा करने से घर अपना हो जाता है। तो देखिए, सबसे पहले वाइट पत्थर है, इस पर कुछ दिखता नहीं, इसलिए मैंने थोड़ा सा कलरफुल कर लिया है। तो देखिए, आटे से भी बनाया जाता है, बहुत जगह चावल से भी बनाया जाता है। तो सबसे पहले आप जैसा छः कमरे का घर बनाना चाहती हैं छः का बना सकती हैं, चार का बनाना चाहती हैं चार का बना सकती हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैं घर बना रही हूँ, इस तरह मैं आटे से बना रही हूँ। देखिए, पीछे मैंने एक बड़ा लोन दिया है, फिर मैं चार कमरे दूँगी और आगे भी एक लोन दूँगी। जिस तरीके से हम चाहते हैं उसी तरीके से हम बना सकते हैं। लेकिन इसमें एक बात याद रखें कि आप जब इसमें कमरे बनाते हैं तो उनको बंद ना बनाएं कि आगे से उनको बंद कर दें। हर कमरे में दरवाज़ा होना चाहिए, क्योंकि कहा जाता है जैसा हम सोचते हैं वैसा ही हमको मिलता है इस पूजा के करने से। तो देखिए, मैंने चार कमरे बनाए हैं और चारों कमरों के दरवाजे बनाए हैं, आपको दिख रहा होगा। अब यहाँ हम आटा ले लेंगे मला हुआ, लेकिन इसमें हमें नमक नहीं डालना है, बिना नमक का आटा मलना है। तो देखिए, मैं यहाँ पे पहले एक चिड़ा बनाऊंगी। चिड़ा थोड़ा सा बड़ा बनाना है, बस ऐसे नहीं कि आपको परफेक्ट बिल्कुल एकदम सा बनाना है, आप बस एक आकृति बना सकती हैं। आप चाहें तो इनकी आंख भी लगा सकते हैं और चाहें तो केवल एक रूप दे के भी पूजा कर सकती हैं। तो मैं चिड़ा थोड़ा बड़ा बनाऊंगी, क्योंकि चिड़ा बड़ा बनाया जाता है और चिड़ी थोड़ी छोटी बनाई जाती है। तो देखिए, एक मैंने भी बना ली है, यहाँ पर थोड़ी सी आकृति दे दी है, आपको भी समझ में आ रही होंगी। देखो ये चिड़, अब यहाँ पर चिड़ा चिड़ा आपको बड़ा दिख रहा होगा और चिड़ी थोड़ा सा फ़र्क होता है। तो यहाँ पे मैंने दोनों को बना लिया है। इसके बाद देखिए, कार्तिक के पूरे महीने में तुलसी की पूजा होती है, तो हम यहाँ अपने दरवाजे पर, क्योंकि देखिए ये मेरा मेन गेट है, तो मैंने यहाँ अपने दरवाजे पर तुलसी को स्थापित किया है। तो आप चाहें तो तुलसी का छोटा सा गमला रख सकती हैं, बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो देखिए, सबसे पहले हम इनको हल्दी से पूजेंगे, चिड़ा चिड़ी को हल्दी लगाएंगे, फिर उसके बाद आप कुमकुम से इनको तिलक लगाएं। अब मैं यहाँ कुमकुम से दोनों का तिलक करूँगी। इस तरीके से आप इन दोनों का तिलक कर लें। देखिए, इसके बाद हम वस्त्र रूपी कलावा चढ़ाएँगे। तो देखिए यहाँ मैंने चिड़ा और चिड़ी को कलावा पहना दिया है। अब बतासे का अगर आप मिश्री का भोग लगाना चाहो मिश्री का लगा दें, यहाँ मैंने बतासे का लगाया है। तो देखिए हर घर की मान्यता अलग होती है, क्योंकि बहुत से घरों में तो कमरों में चावल डाले जाते हैं और बहुत से घरों में खीर डाली जाती है। तो आपके यहाँ जिस तरह की मान्यता है उसी तरीके से बनाएँ। तो देखिए यहाँ मैंने मेन गेट पे फूल रख दिए हैं और यहाँ तुलसी माता के थमले के पास फूल रख दिए हैं। तो आप जिस तरीके से जैसे जैसे रखना चाहें वहाँ फूल रख सकती हैं अपने गमलों में। तो अब हम करेंगे, देखिए मैंने अभी बताया, अगर आपके यहाँ खीर डालते हैं तो आप खीर डाल सकते हैं, चावल डालते हैं तो चावल। पहले हम हर एक कमरा में एक दीपक रखेंगे। कार्तिक में दीपदान का आपको पता है विशेष महत्व, तो यहाँ पे भी हर कमरे में हम एक दीपक लगाएँगे और मैं पीछे एक लॉन में भी दीपक रखूँगी और आगे भी एक दीपक रखूँगी और चारों कमरों में दीपक रखूँगी। बाहर तुलसा जी पे भी हम दीपक रखेंगे, क्योंकि कार्तिक के महीने में हम तुलसा जी को दीपक जलाते हैं और एक हम मेन गेट पर रखेंगे। तो आप जितनी अच्छी मैंने यहाँ दीपक रखे हैं, अगर आप कैंडल भी मेन गेट पर लगाना चाहती हैं तो आप लगा सकती हैं, क्योंकि ये ये जो होता है बिल्कुल ऐसा ही होता है कि हम ऐसा घर चाहते हैं इतना अच्छा तो वैसे ही बनाना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर मैंने अब भोग बाहर रख दिया है। अब एक लोटा जल ज़रूर रखना है आपको, क्योंकि पानी का स्रोत होता है तो हमें घर के अंदर पानी की ज़रूरत होती है, तो हमें एक लोटा जल अवश्य रखना चाहिए। देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर जल रख दिया है। अब मैं सब दीपक पर खील, थोड़ा सा खील लगा दूँगी। देखिए किसी के यहाँ चावल, आपके यहाँ अगर चावल होते हैं तो आप चावल डालें, अगर मेरे यहाँ देखो खील होती हैं तो मैं खील डाल रही हूँ। पहले तुम चिड़ा चिड़ी पे चढ़ाएंगे, उसके बाद हम देखिए मैंने पहले अच्छा चढ़ाए थे, फिर खील चढ़ाई है। अब मैं सब दीपक के पास खील चढ़ा दूँगी। इस तरीके से आप खील लगा सकते हैं और चाहें तो आप हर दीपक पे एक एक फूल भी रख सकते हैं और हर दीपक का पूजन भी कर सकती हैं। मैं सरल विधि बता रही हूँ, आप कर सकते हैं। यहाँ मैंने तुलसा माँ को भी टीका कर लिया है, सबको मैंने टीका कर लिया है। इसके बाद देखिए अब हम अपने सारे दीपक जला लेंगे। यहाँ देखिए मैंने सारे दीपक जला लिए हैं। अब हमारा घर कितना अच्छा लग रहा है वो देखिए। ये चिड़ा चिड़ी अंदर बैठे हैं, ये हमारा घर हो गया। जैसा हम चाहते हैं ये वैसा ही घर बन के तैयार हो गया है। इस तरीके से कहा जाता है, इस तरीके से घर बनाने से अपना घर हो जाता है। तो कार्तिक पूर्णिमा के अगले दिन ही इसकी पूजा होती है। आप इसी तरीके से पूजा करें, बिल्कुल सरल विधि मैंने आपको बताई है इस तरीके से। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। इस तरह की वीडियो मेरे चैनल पर आती रहती हैं, पूजा पाठ व्रत कथा सारी। तो आप सभी को चिड़ा चिड़ी की पूजा की बहुत बहुत बधाई।